क्या आपको पता है, कुछ दिनों पहले Indian professional boxer Neeraj Goyat ने कॉल आउट किया था American professional boxer YouTuber Jake Paul को एक बॉक्सिंग फाइट के लिए। और इस कॉल आउट का रिप्लाई किया था जैक पॉल ने, और जैक पॉल ने कहा था कि तुम्हारा वेट काफ़ी कम है, मैं तुम्हें एक हाथ से ही हरा दूँगा। इसके फिर उनकी जो है कंट्रोवर्सी काफ़ी चली और एक एक वीडियो में जैक पॉल ने कहा कि अगर हिम्मत है तो अमेरिका तौर परी को आके दिखा, यहाँ पे फाइट करूँगा तुझसे। तो इसका जो है नीरज नीरज गोयत अमेरिका गए तो परितो गए और वहाँ पे जो है इनके जिम में पहुँचे और जिम में जो है उनसे जाके मिले और वहाँ पे जो है उनकी बहसा बहसी हो गई और ये सब जो है सोशल मीडिया में काफ़ी वायरल हुआ। इसके बाद जो है नीरज गोयत ने जो है सोशल मीडिया में पोस्ट किया कि जैक पॉल मुझसे भाग रहा है और वो फाइट नहीं करना चाहता। इसके बाद जो है जैक पॉल की team, promotion company, most valuable promotion company ने जो है नीरज गोयत से कांटेक्ट किया और बैठ के इनकी एक कॉन्फ्रेंस हुई और इनके बीच में एक डील साइन हुई। उस डील में जो है, जो डील बनी है वो वो जो है ऐसी बनी है कि इंडिया में जो है जैक पॉल फाइट करने आएगा और उस फाइट का अरेंजमेंट ये दोनों मिलके करेंगे। मतलब जैक पॉल की मोस्ट वैल्यूएबल कंपनी और नीरज गोयत उसका जो है अरेंजमेंट करेंगे उसको मिलके। तो दोस्तों एक अच्छी खबर निकल के आई है इंडियन प्रोफेशनल बॉक्सरों के लिए, इंडियन बॉक्सिंग को चाहने वाले हमारे देश के सभी के लिए कि अब हमारे देश में जो जो है एक अच्छी फाइट होने जा रही है। शायद ये बॉक्सिंग के लिए बॉक्सिंग के लिए एक अच्छा संकेत है हमारे देश के लिए कि यहाँ पे जो है बहुत सारे प्रतिभाएँ हैं, उनको आगे निकलने का मौका मिलेगा। और खासकर नीरज गोयत, यार मैं उस बंदे को पर्सनली जानता हूँ, मेरी फ़ोन पे बात भी हुई है कुछ दिनों पहले। उस बंदे के अंदर बहुत बहुत ज़्यादा जोश है, बहुत ज़्यादा हिम्मत है, काफ़ी जो है मेहनती है ये बंदा और इसमें आगे निकलने की एक एक जुनून है कि मुझे नाम कमाना है, दुनिया में नाम बनाना है। शुरू से काफ़ी मेहनती रहा है यार ये बंदा, तो इसीलिए जो है एशियन टाइटल है इनके पास डब्ल्यूबीसी का और नेशनल चैंपियन रहे हैं ये और इंडिया टीम के इंडिया टीम के सदस्य रहे हैं, इंडिया टीम की तरफ़ से जो है इंटरनेशनल खिलाड़ी रहे हैं भारतवर्ष के लिए। तो एक अच्छा संकेत लिया है यार, एक अच्छा एक अच्छी एक मेहनत का फल आ रहा है। इन्होंने काफ़ी लंबे टाइम से जो है ये स्ट्रगल कर रहे हैं और कुछ साल पहले इन्होंने आमिर खान, इंग्लैंड के आमिर खान को चैलेंज किया था, उनसे भी इनकी बाउट बनी थी, लेकिन इस दौरान इनका एक्सीडेंट हो गया था जिस कारण ये बाउट नहीं हो पाई थी। लेकिन एक बार फिर से यार इन्होंने जो है आ, काफ़ी हिम्मत दिखाने के बाद जो है इन्होंने बहुत मेहनत की है इस बाउट के लिए, आ, मतलब तन से की है, मन से की और धन से भी की है दोस्तों, खूब समय लगाया है। तो फाइनली जो है अब डील साइन हो गई है। अब देखते हैं कब होगी, इसका अभी तक कुछ आइडिया नहीं लग पाया, लेकिन जैसे ही मेरी जो है इनसे बात होगी, मैं इनसे संपर्क करूंगा, तो जैसे जो निकल के आएगा वो मैं आपको जरूर बताऊंगा। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, हमारा बॉक्सर नीरज गोयत जैक पॉल को हरा देंगे? और ये किस वेट कैटेगरी में खेलेंगे दोनों, क्योंकि वेट का जो है काफी डिफरेंस है दोनों खिलाड़ियों में। तो क्या कुछ लगता है आपको, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। Thank you.